दोस्तों नमस्कार, दिनेश लाल nirahua जी की फ़िल्में तो वैसे एक साल में जो है कि 10-15 फ़िल्म जो है कि वो शूट कर लेते हैं और जो है कि वो धीरे-धीरे उनकी फ़िल्में रिलीज़ की जाती है। लेकिन आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं कि चुनाव के बाद से nirahua जी कितने फ़िल्में शूटिंग किए हैं और कितनी फ़िल्म उनकी रिलीज़ हुई है। जानकारी पाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पहली बार तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दीजिए। दोस्तों दिनेश लाल nirahua जी जब से चुनाव हारे हैं आजमगढ़ से, यानी आजमगढ़ में जो लोकसभा लोकसभा का जो चुनाव हुआ था, जब से वो आजमगढ़ से चुनाव हार गए हैं लोकसभा का, तब से जो है कि वो स्टार्ट किए सबसे पहली फ़िल्म। सबसे पहली फ़िल्म प्रयागराज में शूटिंग किए हैं, जिस फ़िल्म का नाम है हे राम जी। जी हाँ दोस्तों, इस फ़िल्म की शूटिंग लगातार कई दिनों तक चली, लेकिन क्लियर कुछ कहा नहीं जा सकता। वैसे इस फ़िल्म की शूटिंग प्रयागराज में जहाँ पर हो रही थी वो संगम में हो रही थी। जी हाँ दोस्तों, संगम में जो है कि उनकी फ़िल्म शूटिंग हो रही थी, यानी कि प्रयागराज में जितने भी फेमस जगह हैं, जितने भी फेमस जगह हैं, वहाँ पर जो है कि पूरा सीन उस फिल्म में लिया गया है। जैसे नदी हुआ, किला हुआ, चंद्रशेखर पार्क हुआ, तो हर जगह का सीन जो है कि इस फिल्म में लिया गया है और जब फिल्म यह रिलीज़ होगी तो दिखाया जाएगा। तो मुझे लगता है कि हे राम जी जो फिल्म शूटिंग हुआ है प्रयागराज में, प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट भर में हुआ है। आ, हमारे यहाँ भी पड़ता है, हमारे यहाँ हमारे यहाँ तो प्रतापगढ़ और प्रयागराज का बॉर्डर है, तो प्रतापगढ़ के अंदर ही हुआ है शूटिंग, यानी कि इलाहाबाद प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ ज़िले के अंदर जो है कि हे राम जी फिल्म की शूटिंग हुई है, शूटिंग हुई है। और जो है कि आखिरी सीन जो हुआ था वो हमारे इधर ही हुआ था, यानी गाने का जो सीन था वो हमारे इधर हुआ था। वैसे nirahua जी प्रयागराज में जितना भी सीन लिए हैं पूरा फेमस जगह है, यानी कि गाने का जो सीन लिए हैं, गाना जो शूट किए हैं वहाँ पर, वो प्रयागराज का है, वह प्रयागराज अल्फ्रेड पार्क का है। अल्फ्रेड पार्क में जो है, चंद्रशेखर पार्क में जो है कि गाने की शूटिंग हुई है हे राम जी फिल्म की। और इस फिल्म में जो है, इस फिल्म में जो है कि आ, आ, अलग अंदाज में दिखाने, यानी कुर्ता उनका रहेगा, जो कुर्ता रहता है, जो पहने का पहनावा रहता है पहनने का, वो कुर्ता जो रहता है वो कुर्ता जैसे सफ़ेद रहेगा, ब्लू रहेगा, वाइट रहेगा, ऐसे ए, कई कलर का सिर्फ कुर्ता ही रहेगा, एक ही मॉडल में रहेगा, एक ही स्टाइल में रहेगा, वो अलग-अलग कलर में सिर्फ रहेगा बस। और इसमें जो है कि एक इतना बड़ा ऐसे माला पहने रहेंगे nirahua जी, इतना बड़ा माला पहने रहेंगे काला काला, इसमें दिखाया जाएगा, फिल्म में दिखाया जाएगा, क्योंकि यह फिल्म जो है कि बड़े लेवल पर शूट हुई है। इस, इस फिल्म के जो डांस मास्टर थे वो कानू मुखर्जी थे, कानू मुखर्जी जी थे, वो भी बहुत बढ़िया डांस मास्टरिंग करते हैं, बहुत ही कई भोजपुरी फिल्मों में दे चुके हैं अपनी डांस मास्टरिंग की स्टेप, कई भोजपुरी फिल्मों में दे चुके हैं। तो दोस्तों दिनेश लाल nirahua जी की चुनाव के बाद से यह पहली फिल्म थी जिस फिल्म का नाम था हे राम जी। चुनाव के बाद दूसरी फिल्म शूटिंग कर रहे हैं, दूसरी फिल्म का नाम है पंचायत आंगन, जो कि बाराबंकी में शूट हो रहा है, किन्हौली बाराबंकी। किन्हौली एक स्कूल है, प्राइमरी स्कूल है, उस प्राइमरी स्कूल में पूरा सेटअप वगैरह लगा हुआ है और वहाँ पर जो है कि अपनी फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं, जिस फिल्म का नाम है पंचायत आंगन। ये दूसरी फिल्म है। मुझे लगता है कि साल आखिरी होते होते शायद तीन उन फिल्म शूटिंग कर लें, दो तीन चार फिल्म शूटिंग कर लें, क्योंकि इनका टारगेट है। दिनेश लाल nirahua जी जब भी भोजपुरी फिल्मों की शूटिंग करते हैं तो वो अक्सर करके साल भर में दस बारह दस बारह तेरह फिल्में वो शूट कर लेते हैं और शूट करके वो पेंडिंग में उनकी पड़ी रहती है। यानी कि धीरे धीरे उसका एडिटिंग होता है और धीरे धीरे उसका जो है कि डबिंग होता है। तो ये डबिंग धीरे धीरे होता है और धीरे धीरे पूरा कार्य होता रहता है। वैसे तो मैं आप लोगों को बता दूं, करीब आज दो साल पहले, दो साल होने वाला है, दो साल पहले एक फिल्म की शूटिंग हुई थी हमारे यहाँ प्रतापगढ़ में, बासी गांव में। वहाँ पर जिस फिल्म का नाम था गोवर्धन। गोवर्धन फिल्म की शूटिंग बासी गांव में हुई थी, ठंडी में शूटिंग हुआ था, लेकिन अभी तक उस फिल्म को रिलीज़ नहीं किया गया है। और उसका जो डबिंग था, डबिंग भी कंप्लीट हो गया है और एडिटिंग भी, हर चीज़ कंप्लीट हो गया है, सिर्फ रिलीज़ करने की देरी है। वह फिल्म अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ है और पता नहीं किस कारण से नहीं रिलीज़ हुआ है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शायद अब की बार जो गोवर्धन पूजा है वो जो है कि 2024 में रिलीज़ कर दिया जाएगा, क्योंकि जो फिल्म जैसे 2024 में शूटिंग हो रहा है तो 2025 में उसको रिलीज़ किया जाता है। कोई कोई ऐसी फिल्म है, कोई कोई जैसे गबरू फिल्म था, गबरू फिल्म बहुत दिन शूटिंग हुआ था, लेकिन बहुत दिन बाद जो है कि nirahua जी का फिल्म जो है कि रिलीज़ किया गया था काफ़ी दिनों बाद भोजपुरी सिनेमाघरों में। देखिए, पहले जब फिल्म शूटिंग होता है, कंप्लीट होता है, शूटिंग कंप्लीट होने के बाद उसकी एडिटिंग, डबिंग, हर चीज़ करने में काफ़ी टाइम जाता है। तो उसको रिलीज़ डायरेक्ट यूट्यूब पर तो नहीं कर सकते, लेकिन रिलीज़ उसको जब करते हैं, यानी ऑफिशियल ट्रेलर, ऑफिशियल ट्रेलर जो है कि सबसे पहले यूट्यूब पर ही रिलीज़ करते हैं। और यूट्यूब पर रिलीज़ करने के बाद जो है कि जैसे कि दो चार दस दिन बीस दिन बाद जो है कि भोजपुरी सिनेमा घरों में रिलीज़ किया जाता है। nirahua की फिल्में, nirahua की ही नहीं, ऐसे कई सारे भोजपुरी एक्टर हैं जो कि फिल्म शूटिंग होने के बाद सबसे पहले आ, उसका जो ट्रेलर रहता है वो यूट्यूब पर आता है। इसके बाद जो पूरी फिल्म रहती है वो सिनेमा घर में रिलीज़ किया जाता है। तो दिनेश लाल nirahua जी कई ऐसी सारी फिल्में हैं जो कि पेंडिंग में पड़ी हुई हैं और हो सकता है कि आखिरी आखिरी तक जो है कि गोवर्धन फिल्म भी रिलीज़ हो जाए। और जो अभी यह फिल्म शूटिंग हो रहा है जैसे हे राम जी, पंचायत आंगन, ये मुझे लगता है कि 2025 तक रिलीज़ किया जाएगा। वैसे nirahua जी के चाहने वाले बहुत से लोग हैं, इंतज़ार कर लेंगे और इंतज़ार का फल आप लोगों को पता ही होगा, इंतज़ार का फल मीठा ही होता है। अगर आप लोग इंतज़ार करेंगे उनकी फ़िल्मों का तो आप लोगों को बहुत ही आनंद आएगा, क्योंकि उनकी फिल्में जब भी आती हैं तहलका मचा देती हैं। जैसे खेसारी लाल यादव जी की ट्रेंडिंग फिल्म कोई भी आती है तो वो तहलका मचा देती हैं, लेकिन nirahua जी भी समझ लीजिए ट्रेंडिंग में ही हैं। जैसे नील कमल सिंह जी से गवाए हैं तो उनका जो सॉन्ग मरून कलर सड़िया वो भी सुपर डुपर हिट हुआ, वो ट्रेंडिंग में nirahua आम्रपाली नीलकमल जी हो गए ट्रेंडिंग में। तो वैसे ही दिनेश लाल nirahua जी भी ट्रेंडिंग में चलते हैं। तो उनकी फिल्मों का इंतज़ार सभी दर्शकों को काफ़ी समय से रहता है और इंतज़ार जब ख़त्म हो जाता है तो समझ लीजिए कि फिल्म आ जाता है। तो दोस्तों, अगर हमारी जानकारी और हमारा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं आप लोगों के बीच ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो लेकर आ पाऊँ। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।